हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को अवश्य दबाएं ताकि भविष्य में डाले जाने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे।
उसके बाद हम आते हैं शिक्षा शास्त्र यानी pedagogy पे। शिक्षण कार्य की प्रक्रिया का विधिवत अध्ययन शिक्षा शास्त्र यानी शिक्षण शास्त्र pedagogy कहलाता है। इसमें अध्यापन की शैली या नीतियों का अध्ययन किया जाता है। शिक्षक अध्यापन कार्य करता है तो वह इस बात का ध्यान रखता है कि अधिगमकर्ता यानी छात्र को अधिक से अधिक समझ में आ जाए। तो आप समझ भी सकते हैं कि सबसे अधिक अच्छी विधि वही तो होती है जिससे छात्र को ज्यादा से ज्यादा ज्ञान प्राप्त हो सके और उसे अच्छी तरह से समझ में आ जाए। शिक्षा एक सजीव गतिशील प्रक्रिया है। इसमें अध्यापक और छात्र के मध्य अंत्यक्रिया होती रहती है और संपूर्ण अंत्यक्रिया किसी लक्ष्य की ओर पहुंचती है। शिक्षक और शिक्षार्थी शिक्षा शास्त्र के आधार पर एक दूसरे के व्यक्तित्व से लाभान्वित और प्रभावित होते हैं और यह प्रभाव किसी विशिष्ट दिशा की ओर स्पष्ट रूप से अभिमुख होता है। बदलते समय के साथ संपूर्ण शिक्षा चक्र गतिशील है। उसकी गति किस दिशा में हो रही है, कौन प्रभावित हो रहा है, इस दिशा का लक्ष्य निर्धारण शिक्षा शास्त्र कहलाता है। शिक्षण के सिद्धांत। प्रत्येक अध्यापक की हार्दिक इच्छा होती है कि उसका शिक्षण प्रभावपूर्ण हो। भाई आप समझ सकते हैं कि प्रत्येक शिक्षक ये चाहता है, उसकी हार्दिक इच्छा होती है कि उसका शिक्षण इतना प्रभावपूर्ण हो कि प्रत्येक छात्र बड़ी ही आसानी से उसकी हर बात को समझ जाए, तो उसको बड़ी खुशी होती है। इसके लिए अध्यापक को कई बातों को जानबूझकर उन्हें व्यवहार में लाना पड़ता है। पाठ्य वस्तु का आरंभ कहां से कहां जाए, किस प्रकार किया जाए, छात्र इसमें रुचि कैसे लें, अर्जित ज्ञान को बालकों के लिए उपयोगी कैसे बनाया जाए, इत्यादि बातें अध्यापक के समक्ष चक्रव्यूह के रूप में घूमती रहती है। शिक्षा शास्त्रियों ने अध्यापकों शिक्षा शास्त्रियों ने अध्यापकों के लिए इन आवश्यक बातों पर विचार करके अनेक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया, जिनमें से प्रमुख सिद्धांत इस प्रकार से हैं। क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत, वही बात यानी करके सीखने का सिद्धांत, यानी अगर हम कुछ करेंगे नहीं तो सीखेंगे क्या। करके सीखना सबसे अच्छी विधि होती है। बालक स्वभावतः ही क्रियाशील होते हैं। सभी को पता है कि निष्क्रिय बैठे रहना उनकी प्रवृत्ति के विपरीत होता है। बच्चे क्रियाशील ही होते हैं। अगर हम उसे उन्हें निष्क्रिय बना दें तो वो एक अलग बात है।
लेकिन बच्चे वास्तव में क्रियाशील होते हैं। निष्क्रिय बैठे रहना उनकी प्रवृत्ति के विपरीत है। उन्हें अपने हाथ, पैर और अन्य इंद्रियों को प्रयोग में लाने में अत्यंत आनंद की अनुभूति होती है। स्वयं करके सीखना बालक की प्रवृत्ति होती है। इस प्रकार से प्राप्त किया हुआ ज्ञान तथा अनुभव उसके व्यक्तित्व का विकास करता है और ऐसा ज्ञान उसके स्थायी ज्ञान का सूचक होता है। अतः अध्यापक का अध्यापन इस प्रकार होना चाहिए जिससे बालक को स्वयं करके सीखने के अधिक से अधिक अवसर प्राप्त हो सके। नंबर दो, जीवन से संबंध रखने का सिद्धांत, यानी अपने जीवन से संबंधित वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करना बालकों की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है। अतः पाठ्य वस्तु में जीवन से संबंधित तथ्यों को ही शामिल करना चाहिए, अर्थात वास्तविक जीवन की वास्तविक परिस्थितियों से लिए गए तथ्यों को ही शामिल करना चाहिए। यदि अध्यापक काल्पनिक अथवा जीवन से संबंधित तथ्यों को ही पढ़ाना चाहेगा तो छात्रों की रुचि भी उसमें ही रहेगी, और अगर अध्यापक काल्पनिक अथवा जीवन से असंबंधित बच्चों को पढ़ाना चाहेगा तो बच्चों की रुचि भी उससे हट जाएगी। नंबर दो, जीवन से संबंधता का सिद्धांत। अपने जीवन से संबंधित वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करना बालकों की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है। अतः पाठ्य वस्तु में जीवन से संबंधित तथ्यों को ही शामिल करना चाहिए, अर्थात वास्तविक जीवन की वास्तविक परिस्थितियों से लिए गए तथ्यों को ही शामिल करना चाहिए। यदि अध्यापक काल्पनिक तथा जीवन से दूर तथ्यों को ही पढ़ाना चाहेगा तो छात्रों की रुचि भी उससे हट जाएगी। नंबर तीन, हेतु प्रायोजन का सिद्धांत। जब तक बालकों को पाठ का हेतु अर्थात उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव्स पूर्णतया ज्ञात नहीं होता, वे उसमें ध्यान नहीं दे सकते। केवल पाठ का उद्देश्य जान लेने से भी काम नहीं चलता। यदि पाठ का उद्देश्य बालकों की रुचि को प्रेरणा देने वाला हुआ तो उनका पूरा ध्यान उस पाठ को सीखने में लग जाता है। यानी बालकों की रुचि होना भी बहुत जरूरी है। नंबर चार, चुनाव का सिद्धांत। मनुष्य का जीवन काल अत्यंत कम होता है और ज्ञान का विस्तार असीम होता है, अपार होता है। अतः पाठ्य सामग्री में संसार की अपार ज्ञान राशि में से अत्यंत उपयोगी वस्तुओं को चुनकर उसके समक्ष रखा जाना चाहिए। नंबर पांच, विभाजन का सिद्धांत। संपूर्ण पाठ्य वस्तु बालक के सम्मुख एक साथ प्रस्तुत नहीं करनी चाहिए। उसे उचित खंडों, विभागों अथवा इकाइयों में विभक्त किया जाना चाहिए। विभाग इस प्रकार से होने चाहिए जिस प्रकार से सीढ़ियां होती हैं। इन्हें जैसे जैसे बालक पार करता जाता है वह उन्नति करता जाता है। उसके बाद आता है पुनरावृत्ति का सिद्धांत। पुनरावृत्ति यानी बालक किसी पाठ्य वस्तु अथवा ज्ञान को अपने मस्तिष्क में ठोस प्रकार से तभी जमा कर सकता है जब बार बार उसकी आवृत्ति कराई जाए, जब बार बार उसको उसके समक्ष रखा जाए, जब बार बार उसको उसे सुनाया जाए। उसके बाद हम आते हैं शिक्षण सूत्र पर। शिक्षण सूत्र नंबर एक, ज्ञात से अज्ञात की ओर चलो। यानी बालक के पूर्व ज्ञान से संबंधित यदि नया ज्ञान प्रदान किया जाता है तो बालक को उसे सीखने में रुचि और प्रेरणा प्राप्त होती है। मनुष्य सामान्यतया इसी क्रम में सीखता है, इसलिए अध्यापक को अपनी पाठ्य पुस्तक की सामग्री इसी क्रम में प्रस्तुत करनी चाहिए कि पिछले ज्ञान के साथ साथ उसे नया ज्ञान प्रदान किया जाए। नंबर दो, सरल से कठिन की ओर। पाठ्य वस्तु को इस प्रकार से प्रस्तुत करना चाहिए कि उसके सरल भागों का ज्ञान पहले कराया जाए, यानी आसान चीजें बच्चों के सामने पहले रखी जाए और धीरे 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 करके उसे कठिन भागों को उसके समक्ष प्रस्तुत किया जाए, यानी सरल से जटिल की ओर चला जाए। उसके बाद आता है स्थूल, स्थूल से सूक्ष्म की ओर। सूक्ष्म तथा अमूर्त विचारों को सिखाते समय उनका प्रारंभ आसपास की स्थूल वस्तुओं तथा स्थूल विचारों से करना चाहिए। बालक की शिक्षा सदैव स्थूल वस्तुओं तथा तथ्यों से होनी चाहिए, शब्दों, परिभाषाओं तथा नियमों से नहीं। नंबर पांच, विशेष से सामान्य की ओर। किसी सिद्धांत की विशेष बातों को पहले रखना चाहिए, फिर उनका सामान्यीकरण करना चाहिए। गणित, विज्ञान, व्याकरण, छंद, अलंकार शास्त्र की शिक्षा देते समय इसी क्रम को अपनाना चाहिए। आगमन प्रणाली में भी इसी का उपयोग होता है। नंबर छह, अनुभव से तर्क की ओर। अनुभव के द्वारा सीखना और तर्क के द्वारा प्रस्तुत करना। ज्ञानेंद्रियों द्वारा बालक यह तो जान लेता है कि अमुक वस्तु कैसी है, किंतु वह यह नहीं जानता कि वह ऐसी क्यों है। बार बार निरीक्षण व परीक्षण से वह इन कारणों को भी जान जाता है, अर्थात वह अनुभव से तर्क की ओर बढ़ता है।
बालक के अनुभूत तथ्यों को आधार बनाकर धीरे धीरे निरीक्षण व परीक्षण द्वारा उसकी तर्क शक्ति का विकास और प्रयत्न करते रहना चाहिए। बालक के सम्मुख उसकी समझ में आने वाले योग्यपूर्ण वस्तु या तथ्य को रखना चाहिए। इसके बाद उसके विभिन्न अंशों के विस्तृत ज्ञान की ओर अग्रसर होना चाहिए। यदि एक पेड़ का ज्ञान प्राप्त करना है तो पहले उसका संपूर्ण चित्र प्रस्तुत किया जाए तथा बाद में उसकी जड़ों और पत्तियों और फलों आदि का परिचय अलग अलग करवाया जाए। यही पूर्ण से अंश की ओर है, यानी ऊपर से नीचे की ओर। नेक्स्ट, अनिश्चित से निश्चित की ओर और विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। तर्कपूर्ण विधि का त्याग व मनोवैज्ञानिक विधि का अनुसरण, यानी तर्कपूर्ण विधि को त्याग देना चाहिए और मनोवैज्ञानिक विधि का अनुसरण करना चाहिए। वर्तमान समय में मनोविज्ञान के प्रचार के कारण इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि शिक्षण विधि व क्रम में बालकों की मनोवैज्ञानिक विशेषताओं, रुचियों, जिज्ञासाओं और ग्रहण शक्ति को ध्यान में रखना रखा जाना चाहिए। उसके बाद में इंद्रियों के प्रशिक्षण द्वारा शिक्षा, प्रकृति का आधार, प्रकृति का भी यही आधार है कि इंद्रियों के प्रशिक्षण द्वारा छात्र को शिक्षा दी जानी चाहिए और प्रकृति के आधार पर छात्र को शिक्षा देनी चाहिए। बालक को शिक्षा इस प्रकार से मिलनी चाहिए कि वह उसके प्राकृतिक विकास में बाधा न बने बल्कि सहायक हो।